हेलो फ्रेंड्स, I hope आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम Himachal Pradesh Ka Bhoogol, जिसमें आज हम झरने व चश्मों की बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ हमें Instagram पर फॉलो कर लें। Instagram का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप हमारी सभी H.P से जुड़ी हुई जितनी भी वीडियोज़ हैं, जितनी भी सीरीज़ हैं, सभी की सभी को आप चेकआउट कर सकते हैं। नीचे प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से सभी वीडियोज़ को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात कर रहे थे हम लोग झरने की, तो एक और आप देखेंगे तो झरने और चश्मे लिखे हुए हैं। दूसरी तरफ क्या है, जिले और स्थान लिखे हैं, कहाँ कहाँ पे ये झरने पाए जाते हैं। और तीसरा क्या है कि इनका जल जो है वो कैसा है, गर्म है, ठंडा है, कैसा है, राइट। तो सभी को एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं वशिष्ठ की। तो ये व्यास नदी के बाएँ किनारे पर है और ये कहाँ पे पड़ता है, तो ये कुल्लू में है, मनाली में। और इसका जल कैसा है, ये गर्म पानी का झरना है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग खीर गंगा। तो ये पार्वती नदी से संबंधित है, राइट। और ये कहाँ है, कुल्लू में है। और पानी कैसा होता है इसका, जल जो है वो गर्म होता है। उसके बाद कसोल, तो पार्वती नदी से संबंध है इसका भी। ये कहाँ है, ये भी कुल्लू में है और इसका पानी भी गर्म होता है। नेक्स्ट है मणिकरण, तो पार्वती नदी के दाएँ किनारे पर है ये, और ये कहाँ है, ये भी कुल्लू में है और इसका पानी कैसा होता है, गर्म होता है, राइट। नेक्स्ट है रहला, तो ये कुल्लू मनाली में है, राइट, कुल्लू में मनाली में, और इसका पानी कैसा है, ठंडा पानी होता है। उसके बाद ज्योरी, राइट, ये अन्नू नाले के पास है और ये कहाँ पर पड़ता है, तो ये शिमला में पड़ता है, रामपुर बुशहर में, और इसका पानी कैसा होता है, गर्म होता है। उसके बाद है चैडविक, तो ये शिमला में है, राइट। तो क्योंकि अंग्रेज़ी नाम है तो आप नाम को पढ़ करके ही समझ जाएँगे कि कहाँ है, शिमला में है और कहाँ है, समर हिल में ये पड़ता है। और इसका पानी कैसा होता है, तो ठंडा पानी, राइट। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, नेक्स्ट है टापरी, तो ये कहाँ है, किन्नौर में, और इसका पानी कैसा है, तो इसका पानी गर्म है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट है भागसूनाग, राइट। तो ये कहाँ है, ये कांगड़ा के मैक्लोडगंज में पड़ता है और इसका पानी कैसा होता है, तो इसका पानी भी ठंडा होता है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है ज्वालामुखी, तो ये व्यास नदी के पास है और ये कौन से ज़िले में पड़ता है, तो ये कांगड़ा में पड़ता है और इसका पानी कैसा है, ठंडा। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है लुनानी, तो इसकी खोज कैप्टन ए कॉलमन ने की थी, राइट। तो ये नाम आप याद रख लीजिए, राइट। किसने इसकी खोज की थी? कैप्टन ए कॉलमन ने। ये जो झरना है ये कहाँ है? ये कांगड़ा में है और इसका पानी कैसा होता है? ठंडा होता है। उसके बाद सुलह, तो ये भी कांगड़ा में है और इसका जल कैसा है? ठंडा। उसके बाद सातधारा, तो ये कहाँ है? ये चंबा में पड़ता है, पंजपुला में, राइट। और इसका जो पानी है वो भी ठंडा होता है। नेक्स्ट है धनछो, तो ये धनेखा में पड़ता है। कहाँ पर है ये? तो ये चंबा में है और इसका पानी कैसा है? ठंडा, राइट। नेक्स्ट जो है वो है कालिका, राइट। ये कालका नहीं है, कालिका है और ये कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है चंबा में और इसका जल कैसा है? ये ठंडा जल है, राइट। नेक्स्ट है हमारे पास तत्ता पानी, तो ये सतलुज के दाएं किनारे पर है और कहाँ पे ये पड़ता है? तो ये मंडी में पड़ता है, करसोग में। और इसका पानी कैसा है? गर्म है और साथ में गंधक युक्त है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट है कलत, राइट। तो ये व्यास नदी के दाएं किनारे पर है और ये कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है कुल्लू में, मनाली में, राइट। और इसका पानी कैसा है? तो ना ज़्यादातर ठंडा है और ना ही ज़्यादा गर्म है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है बहना, तो ये सतलुज के किनारे पर है। कहाँ पर ये पड़ता है? तो ये कुल्लू में पड़ता है, राइट, कुल्लू में पड़ता है, बाहरी सिराज में। और इसका पानी कैसा है? तो इसका पानी गर्म है, राइट। नेक्स्ट कुछ और जो झरने छूट गए हैं उनकी बात कर लेते हैं, या कुछ के बारे में इम्पोर्टेंट नोट्स भी हैं वो भी डिस्कस कर लेंगे, राइट। उसके बाद लुंड और ददराना चश्मे बिलासपुर जिले में स्थित हैं, राइट। उसके बाद दई कुंड डलहौजी चंबा के पास स्थित है। नेक्स्ट है मणिकर्ण चश्मे में रेडियोधर्मिता विद्यमान है। मणिकर्ण का अर्थ है कान की बाली, राइट। यहाँ पार्वती माँ की कान की बाली गिर गई थी। शिवजी के क्रोध के कारण जो पानी है वो उबलने लगा तथा हजारों मणियां कुंड से बाहर आ गई, राइट। तो इससे आपको ये मणिकर्ण चश्मे की पूरा जो याद है वो रहेगा कि क्यों इसका नाम मणिकर्ण जो है वो पड़ा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग वशिष्ठ चश्मे के साथ ऋषि वशिष्ठ एवं भगवान राम का मंदिर है। लक्ष्मण के अग्निबाण से यहाँ गर्म पानी का चश्मा फूट पड़ा था, राइट। नेक्स्ट चलते हैं खीर गंगा, तो खीर गंगा में शिवपुत्र कार्तिकेय ने तपस्या की थी, राइट। तो ये मेन चीज़ें हैं, ये आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट चलते हैं, अब कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, भागसूनाग झरना कहाँ पर स्थित है? तो धर्मशाला में। नेक्स्ट है, वशिष्ठ गर्म पानी का चश्मा कहाँ पर स्थित है? तो ये कुल्लू जिले में है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जल स्रोत, गर्म जल स्रोत कौन सा है? तो ये मणिकर्ण में है, कुल्लू में, राइट। बहुत लोग जो है वो यात्रा भी करके आए होंगे इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कौन सा स्थान गर्म पानी के स्रोतों के लिए प्रसिद्ध है? तो ये तत्ता पानी जो है वो गर्म पानी के स्रोतों के लिए स्थित, प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्ता पानी मंडी जिले के किस हिस्से में स्थित है? तो ये करसोग में है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रहला जलप्रपात किस शहर के किनारे पर स्थित है? तो ये मनाली के किनारे पर, मनाली जो शहर है उसके किनारे पर ये स्थित है, राइट। तो ये सभी के सभी जो क्वेश्चंस हैं ये लास्ट hpexams में रिपीटेड हैं, राइट। तो इनको आप ध्यान में रख लीजिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको ज़रूर शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। इसी तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.